हेलो यूट्यूबर्स एंट्रैक लवजाद देर शुदिश गुमार अगेन हीर फ्रम होराइजन ट्रैक फॉर यू और होराइजन ट्रैक फॉर यू के आज के इस अपिसोड में मैं आपको बेंचमार्किंग का डेमो देने वाला हूँ वैसे पार्च में मैंने एक वीडियो बनाया था बिल्कुल डीटेल वीडियो था जिसमें मैंने समझाया था कि बेंचमार्किंग क्या होता है क्यों करना पड़ता है कैसे किया जाता है और बेंचमार्किंग के जो अलग-अलग तरीके हैं उसके बारे में मैंने अच्छे से ड समझ में यहाईगी इस वीडियो को अगर आपको आपको समझ dif dibuj को अपने सिस्टम को देखना पड़ेगा और समझमाइगा और अगर आपने वीडियो को अल्रेडी के सब जो software's हैं वो free में available नहीं होते हैं उनको आपको purchase करना पड़ता है और जो free में available है वो इतने efficient नहीं होते हैं इसलिए मैंने एक web tool find out किया है जिसकी मदद से आप अपने system को benchmark कर सकते हो as well as अपने system का जो benchmarking result है उसको किसी और के साथ compare भी कर सकते हो यानि कि उस community में आपके जैसा ही system जिसके पास होगा आपसे similar बिल्कुल same to same नहीं लेकिन आपके जैसा ही थोड़ा बहुत मिलता जूलता system जिस किसी के भी पास होगा और अगर उस user ने भी उस particular site की मदद से benchmark किया होगा अपनी system को तो वो जो site है वो आपको comparison दिखायेगा उस system के साथ कि आपका system कित आप उसे उस पे click करोगे आपके सामना ये web page available हो जाएगा ठीक है ये एक site है बहुत अच्छी helpful site है जिस पे बहुत सारी users अपने system को benchmark करके result upload करते हैं आप भी जैसे अपने system को benchmark करोगे इसका result इस site में upload कर दिया जाएगा automatically और दूसरे components के साथ compare किया जाएगा देखिए अभी तक इतने PC को इन लोगों ने test कर लिया है यानि कि इतने सारे users ने software की मतल से ये web tool है ये कोई software नहीं है जैसे आप इसे download करोगे ये portable application है जो run होगा और आपके जो सारे components है computer के CPU है GPU है hard disk है जो भी आपने लगा रखा है system में उन सब को test किया जाएगा कि वो कितने efficient है उ यहां पर weak है और overall system को देखा जाएगा कि overall system कितना powerful है यानि कि कौन सा component है वो weak है कौन सा component है जो bottleneck create कर रहा है system में और उसको change करने की जरूरत है वो सारी की सारी जानकारी आपको यहां पर मिलेगी ठीक है तो सबसे पहले आपको करना कुछ नहीं है यहां पर यह जो free download का button है उस पर आप click कीजिए जैसे ही आप click करोगे आपके system में एक file है जो 5.33 MB की है वो download कर दी जाएगी ठीक है मैंने already download कर रखी है जैसे ही उस file को आप open करोगे application है ठीक है कोई virus activity नहीं है तो secure हो जाईए कि ऐसा कोई tension नहीं की जरूरत नहीं है जैसे ही आप open करोगे यहां से अपने system में components लगा रखें उन सब को one by one check किया जाएगा उनका performance टेस्ट किया जाएगा उसके बाद finally यह test complete हो जाएगा उसके बाद result आपके सामने आपके screen पे आपको दिखाया जाएगा तो मैं आपको request करूँगा कि जितने भी users हमारी horizon tag for you कि जितने भी subscribers जितने भी users अपन है कि कितनी users ऐसे करते हैं interested है करने में और उसके बाद करने के बाद आपकी system कैसी है आपका system का performance कैसा है वो मुझे personally देखना है ठीक है so hesitate मत होईए अगर आपने आज तक नहीं किया है बहुत सारे users है जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन comments में इतने active नहीं है active subscriber नहीं है तो मैं उनको भी request करूँगा कि आप at least comments नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं लेकिन इस particular video के नीचे आप ये test कीजिए और उसका जो link है वो म पूरा system कैसा है तो उसको analyze करके मैं आपको अच्छे से आपकी system को समझ के अच्छे से आपको जवाब दे सको तो पस आपको करना कुछ नहीं है जैसे ही आप यहां पर run पर click करोगे यह जो test है वो start हो जाएगा और पूरा जो test है वो complete होने के बाद आपके सामने एक webpage available हो जा सब कुछ बिल्कुल detail में दिखाया जाएगा ठीक है आप अच्छे से उसको study करोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपने system को और भी अच्छे से आप जान पाओगे और भी बहदर तरीके से आप उसे समझ पाओगे जैसे मैंने अपने benchmarking वाले वीडियो में कह होती है और यह मेरी guarantee है आप यह जब test run करोगे उसके बाद जो data आपके सामने available होगा उसमें बहुत सारी information आपको ऐसे मिलेगी जो आज तक आपको शायद नहीं पता होगी so I hope कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी बताया जो भी समझाया आपको सब कुछ सही से समझ में आ गया होगा लेकिन फिर भी अगर कुछ query है कुछ question है तो मुझे पूछिए और जैसे मैंने कहा है मेरी request है आपसे अगर आप इस channel को पसंद करते हो मेरे videos को like करते हो मेरे videos videos से आपको information मिलती है knowledge मिलती है तो मेरी request है इतना कर दीजिए कि इस particular test के खतम होने के बाद जो page आपके समने ओपत होता है उसकी link हमारे इस video के description में comment section में मुझे दीजिए ताकि मैं आपके system को अच्छे से समझ भाऊं और मुझे पता चले कि कितने users हैं जो इस type की activities में involved रह knowledge thank you so much